हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-04 का ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टडी करने वाले हैं। MHI-04 के अंदर में जितने भी लेसन है, हर लेसन के अंदर में जो भी टॉपिक बनकर आ रहा है, प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर में कौन सा टॉपिक आपके एग्जाम में आया था, इस साल एग्जाम के अंदर में कौन सा टॉपिक आ सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा है, मोस्ट रिपीटेड टॉपिक कौन सा होने वाला है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ दिसंबर 2023 एग्जाम के लिए 10 से 12 दिन का भी टाइम बाकी है, तो 10 से 12 दिन के अंदर में क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए स्टडी करने के लिए, कौन से बुक से आपको स्टडी करना चाहिए, क्या आप स्टडी करोगे जिससे आपके अच्छे नंबर बन सकते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ देखेंगे कि एग्जाम से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आप कैसे कर सकते हो, किस तरीके से आपके नंबर बढ़ने वाले हैं, इसके बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और इन सभी टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे और 50 से ज़्यादा टॉपिक को हम कवर करने वाले हैं आज की इस वीडियो के अंदर में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं MHI-04 के अंदर में हम बात करेंगे भारत में राजनीतिक संरचनाओं के बारे में। भारत की जो राजनीतिक संरचना है आज के रूप में जो आप देखते हो, बीजेपी पार्टी है, कांग्रेस पार्टी है और अलग अलग अधिकार क्षेत्र के अंदर में सब लड़ रहे हैं। क्या आरंभ में इस प्रकार का स्वरूप था? तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आरंभ में जो आज हमें राजनीतिक संरचना दिखती है, आरंभ में इस तरह का स्वरूप हमें देखने के लिए नहीं मिलता था। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि राज्य का निर्माण किस प्रकार से हुआ और राज्य के निर्माण होने से पहले की किस तरह की व्यवस्था थी और राज्य का निर्माण होने के बाद किस तरह की व्यवस्था बनकर आती है। अब राज्य होता क्या है, क्या है तो जिस क्षेत्र के ऊपर में, जिस पूरा जो एक सीमा, जो दायरा है, जिस क्षेत्र के अंदर में लोग रहते हैं, तो उस प्रॉपर क्षेत्र के ऊपर में किसका अधिकार है, किस तरीके से अधिपत्य कायम होता है, किस तरीके से राजनीतिक संरचनाओं का विकास होता है उस क्षेत्र को लेकर, उसको हम यहाँ पे राज्य कहते हैं। और एक राजनीतिक व्यवस्था के लिए राज्य बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर राज्य नहीं नहीं होगा तो राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार का, ठीक है। आप मान लो किसी क्षेत्र में आप रहते ही नहीं हो, कहीं पे आपका नामो निशान ही नहीं है, कोई जमीन ही नहीं है आपकी, तो आप किस प्रकार किस तरह की राजनीतिक व्यवस्था अपनाओगे। अब राज्य के अंदर में राजनीतिक व्यवस्था का क्या मतलब, आप इस तरीके से भी समझ सकते हो कि मान लो आपका एक अपना जमीन है, आपका अपना घर है, आपका अपना परिवार है जिसके अंदर में 10 12 5 लोग रहते हैं, तो उसके ऊपर में जो भी रूल रेगुलेशन आपने बनाया कि इतने बजे ये करना है, उतने बजे ये करना है, तो जो भी नियम कानून है ना आपके एक तरह से राजनीतिक के रूप में उसको हम मान के चल सकते हैं, जो आपके घर के ऊपर में लागू होते हैं। तो सेम उसी तरह से हम कहते हैं कि जो प्रॉपर एक सीमा है ना, एक दायरा है, उसके अंदर में ही हम राजनीतिक संरचनाओं का विकास करते हैं। तो राज्य का निर्माण किस प्रकार से हुआ, राज्य से निर्माण करने से पहले किस तरह की व्यवस्था थी और राज्य के निर्माण करने के बाद में किस तरह की व्यवस्था थी, इस बुक के अंदर में हम स्टडी करते हैं। और आधुनिक भारत के अंदर में राजनीतिक संरचनाओं का विकास आरंभ से किस प्रकार से होता हुआ आया, इसके बारे में यहाँ पे हम स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं डिटेल में। इस 50 टॉपिक को हम इस वीडियो के अंदर में कवर करने वाले हैं। पूरा जो बुक है आपको यूनिट के अंदर में मिलेगा, हर एक यूनिट के अंदर में चार चार पांच पांच चैप्टर है, पर यहाँ पे हम लेसन के अंदर में पढ़ने वाले हैं। टोटल 27 30 के करीब में लेसन होने वाले हैं। तो और हर एक लेसन के अंदर में चार पांच टॉपिक हैं, तो उसको भी हम यहाँ पे देखेंगे डिटेल में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैं बात करूं पहला लेसन जहां पे हम बात करते हैं राज्य से पूर्व और राज्य तक। राज्य से पूर्व का मतलब क्या, एक राज्य बनने से पहले किस प्रकार की स्थिति थी और एक राज्य बनने के बाद किस प्रकार की स्थिति थी, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करते हैं। तो पहले टॉपिक के अंदर में नॉर्मली जो पहला टॉपिक आपका बनकर आता है तमिलकम मुखिया तंत्र को लेकर आता है कि तमिलकम मुखिया तंत्र है क्या, और ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा ना उसके आगे मैं स्टार लगा दूंगा, जिससे आप समझ पाओगे कि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक और आप उसको अच्छे से स्टडी कर पाओगे। सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है तमिलकम मुखिया तंत्र का। तमिलकम मुखिया तंत्र एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके अंदर हम तीन चीज पढ़ते हैं, किल्लार, वेल, वे, वेतनार और वेलियर करके तीन चीजें पढ़ती हैं, जिसको मैंने डिटेल में आपके बुक के अंदर में पढ़ा रखा है। अगर आपने MHI-04 की प्लेलिस्ट की वीडियोस नहीं देख रखी है तो वहां पे देख सकते हैं। किल्लार, वेतार और वेलियर करके यहाँ पे तीन चीजें आती है जिसके बारे में हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे दूसरा टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और कई बार ये टॉपिक जो है ना पहला वाला आपका जो तो आता है टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं उसके अंदर में आ जाता है दस नंबर का कि टिप्पणी लिखो दस नंबर के अंदर में आ जाता है। ऐसे मेन क्वेश्चन के अंदर में भी आता है कि तमिल का मुख्य तंत्र है क्या, किस तरह से इसकी संरचना है, इसके बारे में आता है, तो उसको आप यहाँ पे डिटेल में समझा सकते हो। यहाँ पे दूसरा टॉपिक रहता है कि प्रारंभिक ऐतिहासिक तमिलकम राज्य के बारे में, जो स्टार्टिंग का जो तमिलकम राज्य था वो किस प्रकार का था, ठीक है, और ये इसका स्रोत क्या है, तो मतलब संगम साहित्य के अंदर में जो आरंभ के तमिलकम राज्य थे, तमिल के जो राज्य थे उसके स्रोत क्या मिलते हैं, संगम साहित्य मेन स्रोत के तौर पे देखा जाता है। तो संगम साहित्य के अंदर में किस प्रकार से वर्णित है, लिखा हुआ है, बताया गया है तमिलकम राज्य के बारे में। आरंभिक जो स्टार्टिंग का तमिलकम राज्य था ना वो किस प्रकार का था, इसके बारे में यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है, प्राचीन तमिलकम राज्य के बारे में समझ में आता है। तो ये आपका टॉपिक दूसरा रहने वाला है। तो ये भी कुछ खास टॉपिक नहीं है, बट एक बार आप स्टडी इसको करके चल सकते हो। तीसरा टॉपिक यहाँ पर आता है प्रारंभिक राज्य संरचनाओं के बारे में। स्टार्टिंग के अंदर में राज्य संरचना किस प्रकार से हुआ करते थे। आज का आप राज्य संरचना देखते हो, केजरीवाल जी के बारे में आप जानते हो, जहां पे कई बार वो दावा करते कि दिल्ली मेरा है, दिल्ली का मालिक हमें। तो क्या पहले भी इसी तरीके से दावा किया जाता था कि इस क्षेत्र के मालिक हमें? तो राज्य संरचना किस प्रकार की थी, इसके बारे में आपको थर्ड टॉपिक के अंदर में स्टडी करना है। इस अगर पहले चैप्टर की बात करो तो पहले चैप्टर के अंदर में जो पहला टॉपिक है ना वो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक रहेगा तमिल का मुख्य तंत्र का। अगर आप आगे net वेट की भी तैयारी करोगे ना तो वहां पे भी तमिल का मुख्य तंत्र से क्वेश्चंस बनकर आते हैं और संगम साहित्य से रिलेटेड भी क्वेश्चन बनकर आते हैं जो आपको दूसरे टॉपिक के अंदर में पढ़ने के लिए मिल जाता है, जहां पे तमिलकम राज्य के बारे में जानकारी का जो स्रोत है, प्रमुख स्रोत के तौर पे हम संगम साहित्य को लेकर चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। बढ़ते हैं दूसरे चैप्टर की ओर। सेकंड चैप्टर के अंदर हम बात करते हैं क्षेत्रीय राज्य और साम्राज्य तक का। देखो अब धीरे धीरे ऐसा नहीं है, भारत का जो स्वरूप है क्या स्टार्टिंग में ऐसा था? बिल्कुल भी नहीं। सबसे पहले क्या होता है, एक छोटा सा क्षेत्रीय राज्य का विस्तार होता है, क्षेत्रीय राज्य एक प्रॉपर एक छोटा सा क्षेत्र के रूप में। उसके बाद धीरे धीरे जो क्षेत्र का जो विस्तार होता है ना, सीमा का विस्तार होता है, तो क्षेत्रीय राज्य से कैसे साम्राज्य बनता है इसके बारे में इस चैप्टर के अंदर में आपको पढ़ने के लिए मिल जाता है। तो बौद्ध काल के अंदर में जो भू सीमांकित राज्य थे उनका विकास किस प्रकार से हुआ। बौद्ध काल मतलब क्या, जहां पे गौतम बुद्ध के द्वारा बौद्ध का ज्ञान दिया गया, ठीक है, उनको ज्ञान प्राप्ति हुई और उनके जो अनुयायी थे किस तरीके से उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया।
उस टाइम पे जो भू सीमांकित राज्य थे उनका विकास किस प्रकार से हुआ। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी आपके माइंड में आना चाहिए कि हम यहाँ पे बौद्ध काल के बारे में ही क्यों बात कर रहे हैं। देखो भारत के अंदर में जो स्रोत है ना वो बहुत कम है। किसी भी इतिहास को हम जो भी टॉपिक पढ़ते हैं ना तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि इस टॉपिक का स्रोत क्या है, इस टॉपिक के बारे में हमें पता कैसे चल रहा है। अब यहाँ पे हम तमिल राज्य के बारे में ही क्यों बात कर रहे हैं, यहाँ पे हमने यूपी के बारे में क्यों नहीं बात किया, बिहार के बारे में क्यों नहीं बात किया, ठीक है। मेनली तो ऐसे बौद्ध काल के बारे में जब हम बात करते हैं तो यूपी बिहार उसमें कवर हो जाता है, पर फिर भी आपने गुजरात के बारे में क्यों नहीं बात किया, किसी और देश के राज्य के बारे में बात क्यों नहीं किया, तमिल राज्य के बारे में ही क्यों बात कर रहे हैं। इसका सबसे बड़ा रीजन क्या है कि हमारे पास जो स्रोत है ना, जहां से हमें जानकारी मिल रहा है, वो बहुत लिमिटेड मात्रा में ही उपलब्ध है। जो स्रोत उपलब्ध है उसके कारण से हम उसी के बारे में बात कर पाते हैं। तो तमिलकम राज्य के स्रोत उपलब्ध है संगम साहित्य के रूप में, जिसके कारण से हम तमिलकम राज्य के बारे में बात कर पाते हैं। तो जब हम यहाँ पे भू सीमांकित राज्यों के विकास के बारे में बात करते हैं ना, क्षेत्रीय राज्य से साम्राज्य तक, तो इसका मतलब यह है कि उस टाइम पर बौद्ध धर्म था, तो बौद्ध धर्म के अंदर में जो भी ग्रंथ लिखे गए, जो भी उनके धार्मिक जो चीजें लिखी गई, उसके अंदर में उस समय के राज्यों के बारे में वर्णन किया गया। जो सीमांकित राज्य थे, भू सीमांकित राज्य, किस तरह से जमीन का विस्तार होता, क्षेत्र का विस्तार होता, साम्राज्य किस प्रकार से कायम होते, उसके बारे में उसका वर्णन किया गया, जिसके कारण हम यहाँ पे बौद्ध काल को स्टडी करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। अगला टॉपिक इसके अंदर में आता है मौर्य राज्य की प्रकृति। देखो अब मौर्य राज्य स्टार्टिंग का राज्य था, आरंभिक राज्य काल के तौर पे देखा जाता है, और सबसे विकसित राज्य, विकासशील राज्य के तौर पे जाना गया मौर्य राज्य को। सबसे ज्यादा फैला हुआ राज्य था। अशोक साम्राज्य के अंतर्गत जो सबसे बड़ा जो क्षेत्र था भारत का, वो अशोक साम्राज्य के अंतर्गत फैला गया। अफगानिस्तान तक पूरी सीमाएं हमारी थी, ठीक है, नेपाल, भूटान सब कुछ भारत के अंदर में ही सम्मिलित था। और आपको इसके बारे में ज्यादा डिटेल चाहिए तो आप हमारे भारत का जो नया पार्लियामेंट हाउस है उसको भी देख सकते हो, जहां पे जो मौर्य साम्राज्य का नक्शा है उसको लगाया गया, जिसको लेकर काफी सारे विवाद भी चल रहे हैं। ठीक है, तो आप उस नक्शे को देख सकते हो, जिससे आपको बहुत डिटेल में समझ में आएगा कि क्या आरंभ में नाम थे भारत के राज्यों के और किस तरीके से भारत का फैलाव पूरे विश्व के अंदर में हमें देखने के लिए मिलता है। ठीक है, तो मौर्य राज्य की प्रकृति किस प्रकार की, मौर्य राज्य का फैलाव किस प्रकार से हुआ, मौर्य राज्य के अंदर में प्रशासन, राजनीतिक जो शासन व्यवस्था था वो किस प्रकार से थी, उसको आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो मौर्य राज्य को लेकर। मौर्य राज्य के बारे में आप सबको पता होगा, एमए के स्टूडेंट हो, कई बार आपने पढ़ा होगा, तो यहाँ पे हम उसके बारे में डिटेल में बात नहीं करेंगे, सिर्फ टॉपिक को एनालाइज करने वाले हैं। दोनों टॉपिक इस चैप्टर के अंदर में एवरेज टॉपिक है, आप इसको थोड़ा सा स्टडी कर सकते हो, बट एग्जाम में आने के चांसेस कम रहते हैं। कई बार ये वाला जो टॉपिक है मौर्य राज्य के बारे में, ये एग्जाम में आया है कि मौर्य राज्य की प्रकृति के बारे में बताइए। तो यहाँ पे नॉर्मली आपको डिफाइन करना होता है कि मौर्य राज्य का विकास किस प्रकार से हुआ, इसका प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था, ठीक है, और इसका राजनीतिक व्यवस्था तंत्र किस प्रकार का था, इसको आपको यहाँ पे डिफाइन करना रहता है। ठीक है, राज्य को लेकर किस तरह से प्रशासन व्यवस्था, राज चलाने की जो प्रक्रिया थी वो किस प्रकार की थी, ये आप यहाँ पे डिफाइन करते हो। ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं दूसरी सदी ईसा पूर्व से लेकर तीसरी सदी ईसा पूर्व तक की जो राजनीतिक प्रणाली है उसको बताना है। अब देखो दो से लेकर तीन ईसा पूर्व का जो पूरा टाइम पीरियड है ना, एक मतलब सौ सालों के बीच का, उसके बीच के अंदर में किस प्रकार से राजनीतिक प्रणालियों का विकास हुआ, कौन कौन सी राजनीतिक प्रणाली गतिविधियां चेंज हुई, कौन कौन सी चीजें आई, कहां पे विकास हुआ चीजों को लेकर, उसको हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। यहाँ पे तो पल भर के अंदर में सरकारें बदल जाती हैं। अब यहाँ पे हम 100 साल के टाइम पीरियड को बात करें कि दूसरी से लेकर तीसरी शताब्दी के बीच में क्या क्या परिवर्तन हुआ, तो यहाँ पे कई सारे राज्य आए होंगे, कई सारे राजा महाराजा आए होंगे, कई सारे वंश आए होंगे जिनका पतन हुआ होगा और विकास हुआ होगा, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। यहाँ पे तीन टॉपिक इस चैप्टर के अंदर में आते हैं जो इंपॉर्टेंट है। पहला टॉपिक आपका रहता है कुषाण वंश के बारे में। कुषाण राज्य की प्रमुख विशेषताएं इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है, पीछे कई बार आया है। तो कुषाण राज्य की प्रमुख विशेषताएं क्या थी, साथ ही साथ यहाँ पे जो दो टॉपिक है दोनों ऑलमोस्ट सिमिलर टॉपिक ही है, दोनों को आप एक ही टॉपिक के तौर पे स्टडी कर सकते हो। दोनों टॉपिक जो आपके ना, ये वाला टॉपिक और ये वाला टॉपिक, ये दोनों तो एक ही जैसे मान के चलो, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट, दोनों को आपको स्टडी करके चलना है। कुषाण राज्य की प्रमुख विशेषता क्या है, कुषाण राज्य का विकास किस प्रकार से हुआ, साम्राज्य का विस्तार किस प्रकार से किया गया, ठीक है, व्यवसायिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, प्रशासनिक तौर पर इसका विकास किस प्रकार से हुआ, इसको आपको यहाँ पे डिफाइन करके चलना होता है। दूसरा टॉपिक आपका आता है सातवाहन राज्य के बारे में। सातवाहन राज्य का सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और प्रशासनिक ढांचे के विकास के बारे में आपको बताना है कि सामाजिक तौर पे, आर्थिक तौर पे, राजनीतिक तौर पे, साथ ही साथ प्रशासनिक तौर पे किस प्रकार से इनके ढांचे थे, किस प्रकार से इनके ढांचों का विकास हो रहा था, ये आपको बताना है। ठीक है, समझ में आता है। ये आपका चैप्टर नंबर थर्ड रहने वाला है। यहाँ पे मैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे The E Nub channel को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं आपके लिए फटाफट वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूं जिससे आपका एग्जाम अच्छे से हो सके। और हमारे The E Nub के ऊपर में कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस ऑलरेडी डले हुए हैं, अगर आप उन्हें एक वीडियो को देखोगे तो आपका जो सिलेबस है ऑलमोस्ट 90% कवर हो जाएगा। और सभी स्टूडेंट से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि उन वीडियोस को जाकर जरूर देखें, आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। कौन सी वीडियो है, तो जितने भी स्टूडेंट अच्छे नंबर के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो यहाँ पे लास्ट टाइम पे ये नहीं रहता कि आप इस बुक से पढ़ लो, उस बुक से पढ़ लो तो आपके अच्छे नंबर आएंगे। यहाँ पर सबसे अच्छा और सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र के तौर पे वर्क करता है आपका previous year question paper. P Y Q जो होता है ना, वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर लो। जितना ज्यादा आप सॉल्व करोगे ना, उतने अच्छे नंबर आने के आपके चांसेस रहते हैं। पर आप एमए की तैयारी कर रहे हो तो ऑलमोस्ट आप तैयारी कम से कम आप लेके चलो कि आप पाँच साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हो। पाँच साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो तो आपके अच्छे नंबर बन जाएंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये भी आता है कि सर कहाँ से करें, क्या करें, कहाँ से मिलेगा क्वेश्चन पेपर। देखो IGNOU के साइड में फ्री में मिल जाएगा, कहीं आपको पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन पेपर वहां से डाउनलोड कर लो, घर पे सॉल्व कर लो। सॉल्व करने नहीं आ रहा तो The E Nub के ऊपर में हमने ऑलरेडी पांच साल के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करवा रखा है। और आप उस वीडियो को ऐसे जाके मत देखो, सबसे पहले कमेंट जाकर देखो। बहुत सारे बच्चों की जो रिस्पॉन्स रही है ना, मैंने 2022-23 में डाला उस वीडियो को, तो क्या रिस्पॉन्स रहा बच्चों का, किस तरीके से उनके नंबर बूस्ट हुए उस वीडियो को देखने के बाद में, वो आप उसके कमेंट बॉक्स को देखकर अंदाजा लगा सकते हो।
तो रिक्वेस्ट ये करूंगा कि आप हर एक MA History के अंदर में जितने भी आपके सब्जेक्ट है ना, हर सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट के अंदर में आपको लास्ट फाइव ईयर की प्रीवियस ईयर की वीडियो मिल जाएगी, आप उसको जाकर देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है और ऑलमोस्ट एक वीडियो से ही आपका नाइन्टी परसेंट जो सिलेबस है ना वो कवर हो जाएगा। ठीक है, प्रीवियस ईयर के अंदर में मैंने सॉल्व भी करवा रखा है कि किस तरह से क्या चीज़ें सॉल्व होना है, किस तरीके से आंसर बनना है, कितना आंसर लिखना है, ये पूरा डिटेल में करवा रखा है। तो उससे आपको वो भी बेनिफिट होगा कि आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी आपके साथ साथ होती चली जाएगी अगर आप उसको सॉल्व करते हो तो। उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, प्रीवियस ईयर के वीडियोस देखने के लिए आपको फिफ्टी नाइन रुपीज़ का The E Nub का मेंबरशिप लेना पड़ेगा, ज्वाइन करना पड़ेगा चैनल को, जिसके बाद आप उस वीडियो को देख पाओगे, क्योंकि वो प्राइम वीडियोस के अंदर में The E Nub के ऊपर में डाली गई है। साथ ही साथ रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी व्यूवर्स से कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा The E Nub को, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। The E Nub के ऊपर में एमए से रिलेटेड सारी वीडियोस आपको मिलने वाली हैं और नब इन्फो पे जितनी भी आपके IGNOU से रिलेटेड अपडेट है, आपके एग्जाम असाइनमेंट से रिलेटेड अपडेट है, वो टाइम टू टाइम यहाँ पे आपको मिलने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आगे डिटेल में चर्चा करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पे चैप्टर नंबर फोर का, जहाँ पे हम बात करते हैं तीसरी शताब्दी से लेकर छठी शताब्दी का जो टाइम पीरियड है उसके बीच में राजनीतिक प्रणालियों का विकास किस प्रकार से हुआ। अब देखो, ऊपर में हमने बात किया था दूसरी से तीसरी शताब्दी के बीच में, जहां पे कुषाण और सातवाहन वंश के बारे में हमने डिस्कस किया। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि तीसरी से लेकर छठी शताब्दी के बीच में, अब इस बुक के अंदर में सबसे मेन चीज आपको क्या माइंडसेट के साथ में बढ़ना है, MHI04 के अंदर में जो बहुत सारे स्टूडेंट फेस करते हैं प्रॉब्लम और नंबर कम आते हैं, बैक आ जाता है, और M H I four, M H I five के अंदर में सबसे ज्यादा बैक आता है। रीजन इसका ये रहता है ना कि एक लंबा टाइम पीरियड कवर करता है और जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन के टाइम पीरियड को हम फ्रेम नहीं कर पाते कि किस फ्रेम के अंदर में इसके आंसर को लिखना है। अब देखो, दोनों क्वेश्चन के अंदर में ना ऑलमोस्ट ज्यादा डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, जो टॉपिक्स हैं उसमें डिफरेंस ज्यादा नहीं देखने के लिए मिलेगा। जब एग्जाम में क्वेश्चन बनकर आता है तो उस समय तो पकड़ भी नहीं पाते हैं। तो आपको ये टाइम पीरियड है ना, ये याद रखना है कि इस टाइम पीरियड के अंदर में कौन सा वंश आया था, किस तरह से रहा, और इस टाइम पीरियड के अंदर में कौन सा आया था, ये आपको क्लियर करके चल, चलना है। ठीक है, सॉरी, आगे बढ़ते हैं। तो चैप्टर नंबर फोर के अंदर में हम बात करते हैं तीसरी से लेकर छठी शताब्दी के बीच में जो राजनीतिक प्रणालियां रही उसके बारे में। तो यहाँ पे दो टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं। पहला टॉपिक आपका आता है कि तीसरी से छठी शताब्दी के जो बीच में दक्षिण भारत के अंदर में राज्य प्रणाली की प्रकृति किस प्रकार की थी, दक्षिण भारत के अंदर में, ठीक है, जो दक्षिण भारत का जो हिस्सा है ना इस वाले के अंदर में, यहाँ पर राजनीतिक प्रणालियों का विकास किस प्रकार से हुआ, क्या क्या राजनीतिक उथल पुथल हुई, इसके बारे में हम यहाँ पर बात करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे हम बात करते हैं दूसरा टॉपिक के अंदर में चौथी शताब्दी ईसा के अंदर में उत्तर भारत में गुप्त सत्ता का उदय और पतन किस प्रकार से हुआ, जो गुप्त शासनकाल था उसका उदय किस प्रकार से हुआ, इसका पतन किस प्रकार से हुआ, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। तो इस चैप्टर के अंदर में आप जो सेकंड टॉपिक है इसको इंपॉर्टेंट लेके चल सकते हो, पर ये वाला टॉपिक को भी आप स्टडी जरूर करना जिससे आपके माइंड में रहे और उसको भी आंसर दे सको अगर आता है एग्जाम के अंदर में तो। ठीक है, तो यहाँ पे गुप्त काल है क्या, गुप्त काल क्या, उदय किस प्रकार से हुआ, उदय करने संस्थापक कौन था, किस प्रकार से इसका पतन हुआ, पतन के कारण क्या थे, विशेषता क्या थी, इसके बारे में यहाँ पे आप डिफाइन करके लिख सकते हो। ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर फाइव, जहां पे हम बात करते हैं उत्तर भारत के सातवीं से बारहवीं शताब्दी के दौरान में जो प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक पद्धतियों के बारे में। अब देखो, यहाँ पे जो आपका चैप्टर नंबर थर्ड था उसके अंदर में हमने दूसरी से तीसरी के बारे में बात किया, यहाँ पे तीसरी से छठी के बारे में बात किया। अब यहाँ पे चैप्टर नंबर फाइव के अंदर में हम बात करते हैं कि सातवीं से लेकर छठी के बाद सातवीं, सातवीं से लेकर बारहवीं तक का जो पूरा टाइम पीरियड है ना, उसके बीच के अंदर में जो मध्यकालीन राजनीतिक जो पूरा प्रक्रिया का टाइम पीरियड रहा उसके अंदर में किस तरह से विकास हुआ, राजनीति का विकास किस प्रकार से हुआ, राजनीतिक पद्धति का विकास का रीजन क्या था, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं सातवीं से लेकर बारहवीं टाइम पीरियड का। तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे दो टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक रहेगा प्रारंभिक मध्यकाल के अंदर में राजनीतिक पद्धति के बारे में कि स्टार्टिंग का जो मिडाइवल टाइम पीरियड था उसके अंदर में राजनीतिक पद्धति का किस प्रकार से विकास हुआ और जो अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोण क्या है, किस किस एंगल से हम स्टडी कर सकते हैं, किस इतिहासकार के द्वारा क्या बोला गया, किस जो भी मतलब जो भी इतिहासकार थे जिनका एक आइडियोलॉजी रखा गया, किस आइडियोलॉजी के अंदर में क्या बताया गया, इसके बारे में आपको पढ़ना है राजनीतिक पद्धति को लेकर जो आरंभिक काल मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में हम यहाँ पे बात करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे दूसरा टॉपिक आता है भारत में सातवाहन वंश के बारे में। अगर आप इस वाले टॉपिक को स्टडी कर लेते हो ना चैप्टर नंबर थर्ड के, तो ये वाला टॉपिक आपको ऑलमोस्ट थोड़ा सा कवर हो जाता है, थोड़ा सा आपको हिंट मिल जाता है कि ये चीजें आगे पढ़ने वाले सातवीं से लेकर बारहवीं शताब्दी के अंदर में। तो इस चैप्टर के अंदर में जो आपका पहला टॉपिक है ना, ये इंपॉर्टेंट रहता है, इसको थोड़ा सा आप स्टडी कर सकते हो। आगे मैं बात करूं चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में, तो चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर में आता है कि छठी से आठवीं ईसा पूर्व के अंदर में जो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक पद्धति थी वो किस प्रकार की थी, इसके बारे में हम बात करेंगे। अब देखोगे यहाँ पे ना, तो यहाँ पे प्रायद्वीपीय भारत की बातें हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज आपको ये भी याद रखना है कि भारत का मतलब ये नहीं कि पूरा भारत ऊपर से नीचे तक, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण की हम बात नहीं कर रहे। यहाँ पे भारत को अलग अलग पार्टों में बांटा हुआ है, ठीक है। मैदानी भारत अलग है, उत्तर भारत अलग है, दक्षिण भारत अलग है। दक्षिण भारत के अंदर में प्रायद्वीपीय भारत अलग है। प्रायद्वीपीय भारत होता क्या है, तो जो ये वी शेप के अंदर में जो ये लास्ट वाले इधर वाले जो ना किनारे वाले जो स्टेट्स है ना, इसको हम प्रायद्वीपीय भारत के तौर पर लेके चलते हैं। तो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में जो राजनीतिक पद्धति था उसका विकास किस प्रकार से हुआ, तो प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में भी दो टॉपिक बनकर आते हैं। पहला टॉपिक आपका आता है छठी से आठवीं शताब्दी के अंदर में जो प्रायद्वीपीय भारत था उसका राजनीतिक प्रक्रिया का किस प्रकार से प्रकृति रही उसके बारे में, ठीक है। प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में राजनीतिक प्रक्रिया के बारे में, राजनीतिक प्रक्रियाओं का विकास किस प्रकार से हुआ, किस तरह से वो ग्रो किया, इसके बारे में यहाँ पे टॉपिक बनकर आता है छठी से आठवीं शताब्दी के बीच का, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा टॉपिक यहाँ पे रहता है पल्लव वंश के बारे में कि पल्लव की प्रशासनिक तंत्र किस प्रकार की थी, पल्लव की प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये टॉपिक आपका बनकर आ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगला टॉपिक हम अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर सेवन, जहां पे हम बात करते हैं आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में। अब देखो यहाँ पे छठी से आठवीं शताब्दी के हमने बारे में बात किया, अब यहाँ पे आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बारे में बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत का ही प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक पद्धति के बारे में। अब ये वाला जो टाइम पीरियड है ना छठी से आठवीं के बीच में, तो ये मध्यकालीन भारत के बारे में हम बात नहीं कर रहे, यहाँ पे प्रायद्वीपीय भारत के मध्यकालीन राजनीतिक पद्धति के बारे में बट एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर में, और उसी को हम टाइम पीरियड को आगे बढ़ाते हैं तो आठवीं से बारहवीं शताब्दी के अंदर में क्या परिवर्तन हुआ इसके बारे में हम बात करते हैं। अगर मान लो आपका जो चैप्टर का नाम है ना, यही क्वेश्चन बनकर आ जाए, ठीक है, तो आप बड़े आंसर में कंफ्यूज हो सकते हो। अगर हम बात करते हैं छठी से आठवीं के बीच में, तो वहाँ पे हम पल्लव वंश के बारे में जानकारी के बारे में बात कर रहे हैं कि पल्लव वंश का किस प्रकार से क्या विकास हुआ। पर वहीं पर हम आठवीं से बारहवीं के बारे में बात कर रहे हैं तो वहाँ पे जो वंशों का स्वरूप है वो बदल जाएगा। तो आपको टाइम पीरियड को थोड़ा ध्यान में रखकर चलना है कि किस टाइम पीरियड के अंदर में क्या चीज़ हुआ, कौन से डेट के अंदर में क्या चीज़ें रही, इसको आपको माइंड में लेकर चलना है, जिसके कारण से आप अच्छे आंसर लिख पाओगे। नहीं तो ज़्यादातर जो स्टूडेंट है ना, जो इस तरह के लेंथी सब्जेक्ट होते हैं ना और कंफ्यूजिंग सब्जेक्ट होते हैं, उसके अंदर में उनके बैक आते हैं, कंफर्म बैक आता है और कोई उसको रोक नहीं सकता है। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे चैप्टर नंबर सेवन के अंदर बात करते हैं आठवीं से लेकर बारहवीं तक के बारे में, जहाँ पे क्वेश्चन बनकर यही आता है कि आठवीं से बारहवीं के अंदर में जो प्रायद्वीपीय भारत उसकी राजनीतिक संरचना किस प्रकार की थी, प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में राजनीतिक संरचनाओं का विकास किस प्रकार से हुआ हो रहा था, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। प्रायद्वीपीय भारत है क्या, तो जो ये वी शेप के अंदर में पूरा भारत को आपने नीचे के नीचे में देखा होगा, तो ये जो लास्ट वाले स्टेट्स होते हैं ना, इसको हम यहाँ पे प्रायद्वीपीय भारत के तौर पर डिफाइन करते हैं। ठीक है, आगे मैं बात करूं चैप्टर नंबर एट के अंदर में, तो चैप्टर नंबर एट के अंदर हम पढ़ते हैं दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत राज्यों के बारे में कि दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत राज्य कौन कौन से हैं, किस तरह के राज्य रहे। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो यही आता है दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत राज्यों की विशेषताओं के बारे में आता है कि भैया दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत राज्य की विशेषता किस प्रकार की है, क्या चीजें हैं, किस इतिहासकार के द्वारा क्या बोला गया। ठीक है, फरव ए मुस्तबिर के द्वारा क्या बोला गया, जिया बर्नी के द्वारा क्या बोला गया, राज्य की प्रकृति है क्या, दिल्ली सल्तनत के राज्य की प्रकृति है क्या, और आधुनिक जो विद्वान थे उनका मत क्या है, इस तरह के कुछ टॉपिक्स यहाँ पर बनकर आते हैं। और ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मैं टॉपिक की बात नहीं कर रहा, पूरे चैप्टर की बात कर रहा हूँ, ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है तो आपको इसको स्टडी करके चलना होगा। दिल्ली सल्तनत की विशेषता क्या है, आधुनिक इतिहासकार के द्वारा में क्या मत रखा गया दिल्ली सल्तनत को लेकर, राज्य की प्रकृति है किस प्रकार की, फर्क ए मुद्दबिर और जिया बर्नी के द्वारा क्या कहा गया दिल्ली सल्तनत को लेकर क्या व्यक्त किया गया, इसके बारे में आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर नाइन के अंदर में हम बात करें तो विजयनगर, बहमनी और दूसरे राज्यों के बारे में बात करते हैं। विजयनगर राज्य एक सबसे साला सबसे बड़ा समृद्ध राज्य के तौर पर विकसित हुआ, सबसे संपन्न राज्य के तौर पर विजयनगर साम्राज्य को जाना जाता है। तो विजयनगर साम्राज्य की विशेषता किस प्रकार की थी, इसके राज्य व्यवस्था, प्रशासन व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्थाओं के बारे में क्वेश्चन बनकर आते हैं कि विजयनगर की जो राजनीतिक व्यवस्था थी उनके बारे में बताइए। विजयनगर के अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में डालूंगा आपके लिए कि विजयनगर की स्थापना कब हुई थी, किस टाइम पीरियड के अंदर में विजयनगर की स्थापना हुई। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स के अंदर में कमेंट कीजिए, नहीं पता है तो गूगल कीजिए जिससे आपको भी आंसर पता चल सके। बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है कि विजयनगर की स्थापना कब हुई थी और किसके द्वारा की गई थी। ठीक है, अगर आपको ये भी नहीं पता ना तो बहुत बुरी बात है, बहुत शर्म की बात है। रीजन ये है कि आप एमए के स्टूडेंट हो और आपने कई बार इस टॉपिक को पढ़ा होगा, हजारों बार, नहीं पढ़ा तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो आप गूगल पे जाके स्टडी कर सकते हो जिससे आपको इसके चीज़ें समझ में आए और आप यहाँ पे कमेंट करके बता सकते हो कि विजयनगर की स्थापना ये हुई।
विजयनगर राज्य की विशेषता क्या है, प्रशासनिक व्यवस्था क्या है, राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार की रही, ठीक है। साथ ही साथ बहमनी राज्य जो है, बहमनी राज्य का विस्तार किस प्रकार से हुआ, बहमनी राज्य की विशेषता किस प्रकार की है, बहमनी राज्य के अंतर्गत किस प्रकार से साम्राज्य का विस्तार हुआ, राजनीतिक विशेषताएं क्या रही, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। बहमनी राज्य की अगर बात करो तो तुगलक के शासनकाल में तेरह सौ सैंतालीस में हंसुंगुंग के द्वारा यहाँ पे इसकी स्थापना करी गई थी, ठीक है, ये बहमनी राज्य की। तो यहाँ पे बहमनी राज्य किसके द्वारा स्थापित किया गया, कब स्थापित किया, ये सब आपको यहाँ पे डिटेल में थोड़ा स्टडी करना होता है। इसका पूरा मतलब जो एक आइडियोलॉजी है ना बहमनी राज्य का, कि किस तरह से इसका विकास हुआ, किस तरह इसका प्रशासनिक ढांचा था, किस प्रकार इसके राजनीतिक ढांचा था, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये वाला चैप्टर भी आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। विजयनगर के जितने भी टॉपिक्स होते हैं ना, आप किसी भी तरह की स्टडी कर रहे हो ना, किसी भी तरह के एग्जाम की स्टडी कर रहे हो, दिल्ली सल्तनत हो गया, विजयनगर हो गया, ये टॉपिक कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जो आपके एग्जाम में अक्सर रिपीट किए जाते हैं। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर टेन, जहां पे हम बात करते हैं मुगल राज्य के बारे में। मुगल राज्य है क्या? मुगल राज्य के अंदर में टोटल तीन टॉपिक आते हैं जिसको आपको पढ़ना है। तीन टॉपिक, पहला टॉपिक आपका होता है मुगल राज्य के प्रभुसत्ता सिद्धांत के बारे में, कुछ खास टॉपिक नहीं है बट फिर भी आप इसको स्टडी कर सकते हो। दूसरा टॉपिक रहता है यहाँ पे मुगल राज्य के प्रकृति और इतिहासकारों का मत, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कई बार पूछा जाता है कि मुगल राज्य के अंतर्गत जो भी इतिहासकार थे उनका मत क्या था मुगल राज्य को लेकर, उन्होंने क्या चीजें व्यक्त करी, इसके बारे में पूछा जाता है। बट सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इस चैप्टर के अंदर में रहता है मुगल राज्य का उदय और पतन के बारे में, कि मुगल राज्य का उदय किस प्रकार से हुआ और इसका पतन किस प्रकार से हुआ। तो इन दोनों चीजों को आपको यहाँ पे स्टडी करना है कि मुगल राज्य का उदय और मुगल राज्य की पतन, ठीक है। यहाँ पर राज्य का प्रकृति किस प्रकार से, ये भी पूछा जाता है कई बार क्वेश्चन कि राज्य जो मुगल राज्य की संरचना है ना, किस तरह से संरचना है मुगल राज्य का, ठीक है, मुगल राज्य बना कैसे, मुगल राज्य का वर्क प्रोसेस किस प्रकार का था, ठीक है, प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है, न्यायिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये चीजें भी आपको यहाँ पे स्टडी करना है, जिसके बाद ये वाला टॉपिक आपका खत्म हो जाएगा। इस चैप्टर के अंदर में, चैप्टर नंबर टेन के अंदर में मुगल राज्य से ये वाला जो लास्ट वाला टॉपिक था ना, मुगल राज्य का पतन, उदय और प्रकृति, इन तीनों को आपको टॉपिक को स्टडी करोगे तो अच्छा सा यहाँ पे बन जाएगा, आपका नंबर अच्छा बनता है। अब देखो यहाँ पे अब थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले दस चैप्टर हमने कवर किया ना, थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले एक चीज और मैं बात करूँ, एग्जाम के अंदर में अच्छा नंबर लाने के लिए मैंने कई बार डिस्कस किया इसके बारे में, कुछ चीजें इंपॉर्टेंट होती है। सबसे इंपॉर्टेंट रहता है ना कि हम किस तरीके से अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते हैं, ठीक है, क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। आप कितना अच्छे से आंसर जानते हो ये मैटर नहीं करता है, ठीक है, आपने कितने अच्छे से एक्सप्लेन किया ये मैटर करता है, कितना एक्सप्लेन किया ये मैटर करता है। तो जब भी आप स्टडी कर रहे हो ना, तो आप क्वांटिटी के ऊपर में वर्क मत करो कि मैंने दस चैप्टर स्टडी कर लिए, बीस चैप्टर स्टडी कर लिए। आप क्वालिटी के ऊपर में स्टडी करो, ठीक है, क्वालिटी के ऊपर में वहां पे टाइम दो कि आपकी क्वालिटी क्या है, ठीक है। आपने एक चैप्टर चैप्टर स्टडी किया तो एक चैप्टर स्टडी किया तो क्या इस तरह से स्टडी किया कि अगर उस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन बनकर आता है तो आप उसको बिना देखे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। इतना कॉन्फिडेंस है क्या आपके अंदर? अगर इस तरह का कॉन्फिडेंस लेके चल रहे हो तो आप समझो बहुत अच्छे से स्टडी कर रहे हो, अच्छे नंबर बन सकते हैं। साथ ही साथ जब भी आप ये जो दस दिन बचते हैं ना, यहाँ पे सबसे ज्यादा आपको करना क्या होता है, तो previous year question paper solve करने होते हैं। इससे बेनिफिट क्या होता है ना, एक क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, किस तरीके से क्वेश्चन आपका एग्जाम में बनकर आता है, किस तरह से टीचर आपसे आंसर के एक्सपेक्ट करता है, क्वेश्चन किस तरीके से आंसर जानना चाहता है, क्या पूछा जा रहा है, ये आपको समझ में आता है, क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आता है। कई बार क्या होता है स्टूडेंट के साथ में कि वो घर से स्टडी करके बहुत अच्छे से जाते हैं, चैप्टर पूरा रटा होता है, पूरा अच्छे से समझ में आता है उनको, बट उनको क्वेश्चन ही समझ में नहीं आता एग्जाम के अंदर में कि क्वेश्चन पूछा क्या था। अब वो क्वेश्चन समझ में नहीं आता, उसको छोड़कर आ जाते हैं। घर पे आने के बाद जब चेक करते हैं तो पता चलता है यार ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन था, ये तो मुझे समझ में नहीं आया, ये लिखना था क्या इसके अंदर में, और वो नंबर चले जाते हैं। तो previous year question paper solve करने का मतलब क्या होता है कि आप क्वेश्चन पेपर के ऊपर में टाइम दे रहे हो, क्वेश्चन को समझने के ऊपर में टाइम दे रहे हो, क्वेश्चन का पैटर्न समझ पाते हो, जिससे आपके अच्छे नंबर बनते हैं। ठीक है, तो मैं ये रिक्वेस्ट जरूर करूंगा आप सभी व्यूअर से कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, मेंबरशिप नहीं ले रखा, तो मेंबरशिप जरूर लें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और हर वीडियो के प्लेलिस्ट के अंदर में ना, हर जो सब्जेक्ट के प्लेलिस्ट के अंदर में आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियोस मिल जाएंगी, आप उसको जाकर जरूर देखें, जिससे आपका बहुत अच्छा नंबर बन सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे मैं बात करूँ, देखो अब यहाँ पे आगे बढ़ने के साथ साथ यहाँ पे मैं एक चीज और बताऊं आपको, तो previous year question paper solve किया आपने, एग्जाम को अटेंड करते समय आपको दो तो तीन चीजें ध्यान रखनी होती हैं। सबसे पहले ध्यान देना होता है आपको टाइम मैनेजमेंट के ऊपर में कि आपका टाइम मैनेजमेंट किस प्रकार का है। आप एक क्वेश्चन के ऊपर में कितना टाइम देते हो। तीन घंटे के अंदर में आपको पांच क्वेश्चन सॉल्व करना है और पांच ही क्वेश्चन के हिसाब से आपको सौ नंबर मिलने वाले होते हैं, सौ में से नंबर मिलेंगे। आपने क्या लिखा है, किस तरीके से लिखा है, वो मैटर करता है। किस तरीके से लिखा है वो तो हम आगे डिस्कस करेंगे अभी वीडियो के अंदर में। बट दो चीज सबसे मेन होता है आपका, एक होता है टाइम मैनेजमेंट और दूसरा होता है वर्ड लिमिट। ठीक है, जो आपका वर्ड लिमिट है ना वो भी यहाँ पे मैनेज मैटर करता है, टाइम मैनेजमेंट और वर्ड लिमिट। अगर आप वर्ड लिमिट के अंदर में आंसर कंप्लीट करते हो तो आपको प्रॉपर नंबर मिलने वाला है। वो आपके आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के ऊपर में डिपेंड करता है कि आप वर्ड लिमिट को कैसे मैनेज कर रहे हो, क्या कर रहे हो। कई सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं अक्सर कि सर कितने पेज में आंसर लिखना होता है, क्या पेज वेज को भूल जाओ। पेज वाले जो बच्चे होते हैं ना वो ट्वेल्थ तक होते हैं कि सर कितने पेज में आंसर लिखो। यहाँ पे वर्ड लिमिट के बारे में हम बात करते हैं, वर्ड लिमिट को आपको फोकस करना है। इवन आज के ट्वेल्थ के बच्चे भी इतने इंटेलिजेंट हो चुके हैं कि वहाँ पे वर्ड लिमिट की बात करते हैं, वहाँ पे पेज के बारे में बात नहीं किया जाता कि कितने पेज में आपका खत्म होने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर इलेवन, जहां पे हम बात करते हैं अठारहवीं शताब्दी के उत्तराधिकारी राज्य के बारे में। अब देखो अठारहवीं शताब्दी के अंदर में क्या हुआ, धीरे धीरे जो पूरा अंग्रेजी व्यवस्था तो कायम हो चुका था पहले ही, अठारहवीं शताब्दी से पहले ही। अब धीरे धीरे जो राज्य थे ना वो पतन की ओर बढ़ रहे थे। अंग्रेजी सरकार के अंतर्गत कुछ राज्य आते थे, कुछ स्वतंत्र राज्य थे, अब वो पतन की ओर बढ़ रहे थे। तो उसके बाद जैसे मुगल सत्ता है उसका अंत हुआ, पतन हुआ। तो मुगल सत्ता का पतन होने के बाद ना जहां जहां पे जिस जिसको अधिकार दे रखा था ना कि तुम इस क्षेत्र के अंदर में अपना कायम कर लो अधिकार, यहाँ पे तो उसको रेगुलेट करना, अपने हिसाब से चलाना, जो भी टैक्स वैक्स हो ना वो हमें उठाकर दे देना, इस तरह की पूरी व्यवस्था थी। तो मुगल राज्य के पतन के साथ में क्या हुआ कि वो राज्यों ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया कि भैया मैं तो अपना मालिक हूँ, अब मेरे ऊपर कोई माई बाप नहीं है, मैं अब खुद का राजा खुद का रानी, इस तरीके से कर लिया गया। मुगल राज्य के अंतर्गत जितने भी क्षेत्र आते थे ना, हर क्षेत्र के अंदर में ऐसा ही हुआ कि जो भी क्षेत्राधिकारी था मुगल राज्य के पतन के साथ में अपने आप को स्वतंत्र कर दिया। तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि अठारहवीं शताब्दी के अंदर में उत्तराधिकारी राज्य कौन था, उसका नया उत्तराधिकारी वंशज बनकर कौन उभरा, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो अठारहवीं शताब्दी के जो उत्तराधिकारी राज्य के रूप में बंगाल राज्य की प्रकृति के बारे में बात करते हैं, बंगाल के बारे में, बंगाल की क्या प्रकृति रही। अवध के बारे में बात करते हैं, अवध की प्रकृति क्या रही, हैदराबाद के बारे में क्या डिटेल मिलता है, तो इसके बारे में यहाँ पे हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। ठीक है, तो बंगाल राज्य की प्रकृति के बारे में आपको पढ़ना है, अवध के बारे में पढ़ना है, हैदराबाद के पढ़ना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। ठीक है, कई बार टॉपिक अलग अलग बनकर भी आ जाता है कि अवध के बारे में बताइए, हैदराबाद के बारे में बताइए, तो अलग अलग भी यहाँ पे आपको स्टडी करने के लिए मिल जाएगा। चैप्टर नंबर ट्वेल्व के बारे में बात करूँ तो अठारहवीं सदी के राज्य की व्यवस्था के बारे में, अठारहवीं सदी के अंदर में जो राज्य थे उसकी व्यवस्था किस प्रकार की थी, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है कि अठारहवीं शताब्दी के अंदर में राज्यों की व्यवस्था किस प्रकार की रही। ठीक है, तो आठवीं शताब्दी, अठारहवीं, यहाँ पे आठवीं नहीं है, अठारहवीं है। ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार का था ये आपको बताना है। राजनीतिक व्यवस्था किस तरह से विकसित हो रही थी। अब एक ऐसा टाइम पीरियड आ चुका था जहां पे अंग्रेजी शिक्षा प्रदान की जा रही थी लोगों को। ठीक है, धीरे धीरे जो शासक था, जो राज्य का तंत्र था वो खत्म हो रहा था, तो किस तरीके से यहाँ पे विकास हुआ राजनीतिक व्यवस्था के अंदर में, ये आपको बताना होता है। अगला चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर थर्टीन, जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक शक्तियां, पुर्तगाली, डच और फ्रांसीसी। यहाँ पे अब तीनों के बारे में आपको पढ़ना होता है कि औपनिवेशिक शक्तियां किस प्रकार से हैं, उसका व्यापार का स्वरूप किस प्रकार से रहा, ठीक है, अधिपत्य किस प्रकार से उन्होंने कायम किया, साम्राज्यवाद को किस तरीके से बढ़ावा दिया, साथ ही साथ पुर्तगालियों का क्या लॉजिक था, डच का क्या लॉजिक था, फ्रांसीसियों का क्या मानना था, ये सारा कुछ यहाँ पे आ जाता है। पुर्तगाल के बारे में, डच के बारे में, फ्रांसीसी के बारे में, तो तीनों को यहाँ पे आपको लेकर चलना है कि औपनिवेशिक सत्ता, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन ये नहीं कि तीनों बन लिख कर आएंगे पुर्तगाली, डच और फ्रांसीसी, क्वेश्चन में कुछ भी एक उठा लेगा। औपनिवेशिक शक्तियां पुर्तगाल, यहाँ पे औपनिवेशिक शक्तियां आ जाएगा, औपनिवेशिक शक्तियों के व्यापार स्वरूप को बताइए, या औपनिवेशिक शक्तियां पुर्तगाली के व्यापार स्वरूप को बताइए, डच के व्यापार स्वरूप को बताइए, ठीक है, या फ्रांसीसी के व्यापार स्वरूप को बताइए, तो कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पे आपको तीनों जो पुर्तगाल, डच और फ्रांसीसी हैं उसको पढ़ना होगा, जिससे आप अच्छा आंसर लिख पाओगे। चैप्टर नंबर फोर्टीन, जहां पे हम बात करते हैं ब्रिटिश राज्य, ब्रिटिश औपनिवेशिक राज्य के बारे में, जो ब्रिटिश शासक के द्वारा में जो एक अधिपत्य कायम किया, उपनिवेश कायम किया गया, उस राज्य का स्वरूप किस प्रकार का रहा, ठीक है, किस प्रकार से ये स्वरूप आगे बढ़ता है, किस प्रकार से स्वरूप के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे तो मैं चार टॉपिक दिखा रहा हूँ, पर एक टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहता है जिसमें हम बात करते हैं ब्रिटिश राज्य के स्वरूप के बारे में और राजनीतिक व्यवस्था के बारे में। ये वाला जो टॉपिक है ना आपका, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है औपनिवेशिक राज्य के स्वरूप का, कि औपनिवेशिक राज्य का स्वरूप क्या है। और इस चैप्टर के अंदर में टोटल चार टॉपिक आते हैं। पहला टॉपिक आपका रहता है औपनिवेशिक राज्य के द्वारा शासक को वैधता प्रदान करना, जो भी राजा है उसको किस तरह से वैधता प्रदान करते हैं। आपने कई सारे सीरियल देखा होगा, झांसी की रानी और भी बहुत सारे सीरियल जिसके अंदर में अंग्रेजी जो थे, अंग्रेज थे, अधिकारी आते थे और राजा को बोलते थे कि आप हमारे अंदर काम करोगे, ठीक है, आप कठपुतली के राजा हो, नाम के राजा हो, इस तरीके से। तो किस तरीके से शासक को एक वैधता प्रदान की गई औपनिवेशिक सत्ता के दौरान में, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे देखोगे चैप्टर जो सेकंड टॉपिक आता है औपनिवेशिक राज्य की राजनीतिक संरचना, राजनीतिक अर्थव्यवस्था के बारे में। जो पॉलिटिकल जो इकोनॉमी थी ना औपनिवेशिक सत्ता के दौरान में किस प्रकार से ग्रो करी, किस क्या उसके अंदर में परिवर्तन हुआ, क्या चीजें इंपॉर्टेंस रखती हैं उसके अंदर में, ये एक बनकर आ जाता है टॉपिक। जो आपका चौथा टॉपिक रहता है यहाँ पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक सैन्य व्यवस्था के बारे में, उसकी विशेषताओं के बारे में और साम्राज्यवादी जो विचारधारा था उसके बारे में, ठीक है। सैन्य व्यवस्था, औपनिवेशिक शासक का सैन्य व्यवस्था, उसकी विशेषता और साम्राज्यवादी व्यवस्था के बारे में। इस पूरे चैप्टर के अंदर में जो सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक आपका रहेगा वो रहेगा औपनिवेशिक राज्य के स्वरूप के बारे में, कि औपनिवेशिक राज्य का प्रकृति किस प्रकार का है, स्वरूप किस प्रकार का है, ये टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 15 की ओर। चैप्टर नंबर 15 के अंदर हम बात करने वाले हैं राजशाही राज्य के रियासतों के बारे में। जो राजशाही राज्य रही उनके रियासतें किस, किस प्रकार की रही। अब देखो राजशाही रियासतें किस प्रकार की होती हैं, तो भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ। जब भारत उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर में आजाद हुआ तो ऐसा नहीं था भारत के अंदर में आ, सारे राज्य जो थे बहुत इंपॉर्टेंट थे और वो चीजें बढ़ रही थी, अच्छे से ग्रो कर रही थी। यहाँ पे जो जितने भी राज्य थे ना भारत के अंदर में, कुछ राज्य रियासती के तौर पे यहाँ पे देखी गई, ठीक है। जितने भी राज्य थे भारत के अंदर में, देखो सबसे पहले यहाँ पे दो सेकंड का मैं ब्रेक लूंगा आपके लिए, क्योंकि मेरा जो राइटिंग पैड है ना ये वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। तो दो सेकंड का मैं ब्रेक लेता हूँ और आपको टॉपिक में दोबारा से थोड़ा स्टड बताता हूँ जिससे आपको समझ में आए। कोई टेक्निकल ग्लिच होगा जिसके कारण से ये प्रॉब्लम आई होगी, I hope so, yes now working. चलो वापस से स्टार्ट करते हैं, थैंक यू फॉर वेटिंग. यहाँ पे चैप्टर नंबर 15 के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे हम बात करते हैं राजशाही रियासतों के बारे में। भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में आजाद हुआ तो भारत के सामने आज जो भारत का जो पूरा इमेज आपके सामने आया है वो भारत उस तरह का नहीं दिखता था। अंग्रेजों ने क्या किया, जितने भी राजवाड़े थे, जितने भी राजशाही रियासतें थे, सबको स्वतंत्र कर दिया। तो भारत टोटल पांच सौ पैंसठ टुकड़ों में बटा हुआ था, ठीक है। तो अब यहाँ पे सेम चीज के बारे में हम बात करते हैं कि रियासती जो थे, रियासती राज्य थे, उसकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुई और उसके प्रशासनिक राज्य की संरचना किस प्रकार की थी, किस तरह से वो अपने राज्य को चलाते थे, उनकी उत्पत्ति का कारण क्या था, इसके बारे में यहाँ पे बनकर आता है टॉपिक। ये वाला जो सेकंड टॉपिक है ना, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, ये वाला एग्जाम में कई बार आया है, तो आपको इसको स्टडी करके चलना होगा, ठीक है। रियासती राज्यों के प्रशासनिक संरचनाओं के बारे में, ठीक है, समझ में आता है। अगले टॉपिक टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। अगला टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपका, अगला चैप्टर आपका चैप्टर नंबर 16, जहां पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत के प्रशासनिक और संस्थागत संरचनाओं के बारे में। यहाँ पे दो टॉपिक इंपॉर्टेंट आपका आता है बनकर, ठीक है। दो टॉपिक क्या कह सकते हैं, यहाँ पे कई सारे टॉपिक हैं और हर टॉपिक के अंदर में कुछ ना कुछ आपको।
टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन किस प्रकार का ये भी देखो, दिखा बताऊं तो मैं आपको। अब देखो चैप्टर नंबर 16 के अंदर में सबसे पहले तो आपको देखने के लिए मिलता है कि चोलों के प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में, चोल का प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था, चोल साम्राज्य के बारे में आपने पढ़ा तो उसका प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था, ये टॉपिक रहता है। साथ ही साथ पल्लव और पांड्यन वंश की जो राजशाही प्रकृति है उसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है कि पल्लव और पांड्यन वंश के बारे में बताइए, उसके राजशाही प्रकृति के बारे में बताइए, राज्य के प्रशासन व्यवस्था के बारे में बताइए, ये सिंपल सा क्वेश्चन रहता है। साथ ही साथ यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है संगम साहित्य को लेकर, ठीक है, संगम साहित्य को लेकर कि संगम साहित्य के अंदर में किस प्रकार की राजनीतिक पद्धति के बारे में जिक्र किया गया, ठीक है, संगम राजनीतिक पद्धति को बताइए, पल्लव, पांड्यन और चोल वंश के बारे में बताइए, जो दो इनके तीनों में से किसी का भी पूछ लिया जाता है, प्रशासन व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था के बारे में पूछा जाता है, ठीक है <laughs> ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे पूछा जाता है दक्खन के प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में, जो यहाँ पे मैंने टॉपिक लिखा नहीं है ये मैं आपको बता दूं। तो दक्खन के दक्खन के यहाँ पे राजनीतिक व्यवस्था के बारे में क्वेश्चन बनकर आता है, दक्खन के राजनीतिक व्यवस्था को बताइए। तो यहाँ पे दक्खन के अंदर में आएगा आपका सातवाहन के बारे में पूछा जाता है, ठीक है, सातवाहन के बारे में पूछा जाता है, बादामी के चालुक्य के बारे में पूछा जाता है, राष्ट्रकूट के बारे में पूछा जाता है। तो आपको तीनों चारों को स्टडी करना है। तो यहाँ पे टोटल तीन टॉपिक आते हैं, तीन ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर के अंदर में टोटल तीन टॉपिक बनकर आते हैं, ठीक है। पहला टॉपिक आपका रहता है सिंपल सा संगम साहित्य के बारे में रिलेटेड, दूसरा यहाँ पे चोल, पांड्य और पल्लव वंश के बारे में, चोल, पांड्यन और पल्लव वंश के बारे में रहता है, और तीसरा रहता है दक्खन के प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में। दक्खन वाले के अंदर में तीन चीजें पढ़ते हैं, सातवाहन, बादामी के चालुक्य और राष्ट्रकूट के बारे में आपको स्टडी करने के लिए मिलता है। तो तीनों टॉपिक को आपको अच्छे से स्टडी करना है, क्योंकि कई बार इस चैप्टर से क्वेश्चन बनकर आता है, प्रीवियस ईयर के अंदर में बनकर आया है और इस साल भी बनने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर सेवनटीन की ओर। चैप्टर नंबर सेवनटीन के अंदर में हम बात करते हैं उत्तर भारत में प्रशासनिक एवं संस्थागत संरचनाओं के बारे में। अब देखो उत्तर भारत मतलब क्या, ऊपर का जो क्षेत्र है भारत का ना, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इसके ऊपर का, ये नीचे होगा दक्षिण भारत हो गया, ठीक है। अब इसके ऊपर का जो क्षेत्र है उत्तर भारत का, ठीक है। तो उत्तर भारत के अंदर में किस प्रकार के प्रशासनिक ढांचे हैं, किस प्रकार का प्रशासनिक संरचना है, ठीक है, प्रशासनिक और संस्थागत संरचना है, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आता है यहाँ पे प्रशासनिक संरचनाओं के अंदर में मौर्य साम्राज्य के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है, कि मौर्य साम्राज्य किस प्रकार का रहा। ये यहाँ पे टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है मौर्य साम्राज्य का, कि मौर्य साम्राज्य के जो मौर्य शासक थे उनके प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था और उत्तर गुप्त काल के अंदर में प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार का था, ये दो चीजें इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो यहाँ पे आपको उत्तर गुप्त काल और मौर्य काल के बारे में आपको स्टडी करने के लिए मिल जाता है, ठीक है, कि मौर्य काल के अंदर में किस प्रकार की प्रशासनिक व्यवस्था रही और उत्तर गुप्त काल के अंदर में किस प्रकार की प्रशासनिक व्यवस्था रही, तो दोनों को आपको स्टडी करके चलना होगा। मौर्य काल के बारे में तो आपने बहुत बार पढ़ रखा है, बहुत स्टडी कर रखा है डीपली, ठीक है, कि मौर्य वंश का किस तरह से उत्पत्ति हुई, कौन संस्थापक था, किस तरह से इसकी प्रशासनिक व्यवस्था था, जानकारी के स्रोत क्या क्या है, सब कुछ आपको मैंने डिटेल में करवा रखा है, तो वहां से आप देख सकते हो। बुक के अंदर बुक भी मैंने सॉल्व करवा रखा है, तो वहां पे भी देख सकते हो। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट तो आपका ये रहेगा कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे तो ये जितने भी लेसन है ना वो सारे आ जाएंगे। अब देखो पीछे एक वीडियो के अंदर में एक स्टूडेंट पूछ भी रहा था कि सर आप ये जो टॉपिक करवा रहे हो कहाँ से करवा रहे हो।
थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे देता हूँ, ये टॉपिक ऐसा नहीं था कि मैं आपके बुक में गया खोला, अच्छा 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 ये टॉपिक इंपॉर्टेंट लग रहा है लिख लेते हैं, ऐसा नहीं था। इस टॉपिक को ढूंढने के लिए जो मैंने प्रीवियस ईयर की वीडियो बनाई थी, तो लास्ट मैंने फाइव ईयर की वीडियो सॉल्व करी थी, तो लास्ट फाइव ईयर के अंदर में से जितने भी टॉपिक्स थे उन टॉपिक को उठाया गया, ठीक है। साथ साथ में जो आपका असाइनमेंट आता है ना, असाइनमेंट के क्वेश्चंस को मैंने यहाँ से लिया, ठीक है, जिसके बाद ये टॉपिक बनकर आता है। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर के अंदर में से ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे बनकर आया था, यहाँ पे बनकर आया था, ये आपको समझ में आ जाता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करूं, अब अगला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 18, जहां पे हम बात करते हैं विधि और न्यायिक व्यवस्था के बारे में, ठीक है। विधि और न्यायिक व्यवस्था क्या है, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं प्राचीन भारत के प्रचलित न्यायिक व्यवस्था के बारे में। भारत के अंदर में न्यायिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस तरह से उसको रूल रेगुलेट किया जा रहा था, किस तरह से लोगों को सजाएं दी जाती थी, न्याय दिया जाता था, इसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। कुछ खास चैप्टर नहीं रहता है, बट आप फिर भी इसको टिप्पणी बेस के लिए स्टडी करके चल सकते हो। चैप्टर नंबर 19 चैप्टर इंपॉर्टेंट है, जहां पे हम बात करते हैं दिल्ली सल्तनत के बारे में। दिल्ली सल्तनत है क्या, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के अंदर में केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है, ये क्वेश्चन बनकर आता है, तो इसको आप स्टडी करके चलोगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों टॉपिक आपका यही रहता है कि प्रशासनिक व्यवस्था और केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का था, तो ये रहता है दिल्ली सल्तनत का लेकर। अब देखो यहाँ पे ना एक चीज और, दिल्ली सल्तनत काल और मुगल काल, ठीक है, दिल्ली सल्तनत काल और मुगल काल दोनों के अंदर में क्या डिफरेंस है, ठीक है, आप ये बताइएगा। सल्तनत काल किसे कहते हैं, मुगल काल किसे कहते हैं, ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा बताइएगा, क्योंकि कई बार ना नाम के अंदर में कंफ्यूजन होता है, मुगल काल के अंदर में क्या आता है, सल्तनत काल के अंदर में क्या आता है, सल्तनत काल ही क्यों कहा जाता है इसको, अगर आपको पता है तो उसको जरूर स्टडी करके जाइए। ये क्वेश्चन कंफ्यूज करते हैं कई बार सल्तनत काल को लेकर, मुगल काल को लेकर। अब देखो यहाँ पे आप दिल्ली के सल्तनत काल के बारे में पढ़ते हो, यहाँ पे मुगल काल के बारे में पढ़ोगे, तो दोनों के अंदर में डिफरेंस क्या है। दिल्ली के बारे में तो मुगल काल के अंदर में भी जिक्र है और यहाँ पे भी जिक्र है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है, तो ये आपको थोड़ा सा पढ़ना होगा, ठीक है। चैप्टर नंबर ट्वेंटी, जहां पे हम बात करते हैं विजयनगर, बहमनी और दूसरे राज्य के बारे में, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। विजयनगर जहां आया वो इंपॉर्टेंट एक तरह से मान के चलो। विजयनगर के अंदर में नायक व्यवस्था किस प्रकार का था, ठीक है, साथ ही साथ और बहमनी के अंदर में, बहमनी के अंदर में प्रशासनिक ढांचा किस प्रकार का था, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है। बंगाल के अंदर में प्रशासनिक ढांचे किस प्रकार के थे, ये भी टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं विजयनगर के बारे में, बहमनी के बारे में, दूसरे राज्य, दूसरे राज्य के अंदर में बंगाल को यहाँ पे हम ले लेते हैं। तो विजयनगर का नायक व्यवस्था, नायक व्यवस्था मतलब किस तरह से उसको रेगुलेट किया जाता था पूरा, उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। बहमनी का प्रशासनिक व्यवस्था, प्रशासन को कैसे संभाला जाता था इसके बारे में, प्रशासनिक ढांचा किस तरीके से प्रशासन को रेगुलेट किया जाता था इसके बारे में बंगाल के। तो तीनों टॉपिक इंपॉर्टेंट रहते हैं, जिसके अंदर में तीनों में से आपको दो स्टडी करना है। तो बहमनी और विजयनगर के बारे में आप यहाँ पे आप स्टडी करके चल सकते हो, ठीक है।
चैप्टर नंबर 21 जहां पे हम बात करते हैं मुगल साम्राज्य के बारे में। मुगल साम्राज्य है क्या, मुगल साम्राज्य के अंदर में मनसबदारी व्यवस्था किस प्रकार की रही और मुगलों का केंद्रीय और प्रांतीय व्यवस्था किस प्रकार का है, ये आपका टॉपिक रहता है। मुगलों के केंद्रीय और प्रांतीय व्यवस्था के बारे में बताइए, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका एग्जाम में बनकर आ जाता है। ठीक है, तो मुगल का जो केंद्रीय व्यवस्था है, केंद्रीय मनसबदारी व्यवस्था, उसको आपको बताना है। मनसबदारी व्यवस्था होता क्या है, कितने स्टूडेंट को पता है, देखते हैं। बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं ना, इस तरह की जो छोटी छोटी टॉपिक होती है ना, राजस्व व्यवस्था, मनसबदारी व्यवस्था, ठीक है, उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और उसमें उनके नंबर कटते हैं वहीं पर। ठीक है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सबसे पहले तो रिलैक्स होकर स्टडी करना है। मनसबदारी व्यवस्था के ऊपर में कई बार टिप्पणी आता है, स्थायी बंदोबस्त हो गया, मनसबदारी व्यवस्था हो गया, तो इनके ऊपर में कई बार टिप, टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसको आपको सही से स्टडी करना है जिससे आप इसका आंसर लिख पाओ। तो मनसबदारी व्यवस्था है क्या और मुगल शासक के केंद्रीय और प्रांतीय व्यवस्था किस प्रकार की थी, किस तरह से केंद्रीय और प्रांतीय स्तर पे रेगुलेट किया जाता था शासन को, इसके बारे में यहाँ पे आपका क्वेश्चन बनकर आता है। तो इस चैप्टर के अंदर में जो पहला टॉपिक है वो कुछ अच्छा टॉपिक रहता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, तो आप उसको स्टडी कर सकते हो। चैप्टर नंबर 22, यहाँ पे हम बात करें अठारहवीं शताब्दी के उत्तराधिकारी राज्य के बारे में। तो अठारहवीं शताब्दी के अंदर में उत्तराधिकारी राज्यों का उदय किस प्रकार से हुआ, तो यहाँ पे हम अवध और नवाब के जो शासक थे, अवध अवध के नवाबों के शासनकाल के अंदर में किस प्रकार का प्रशासन व्यवस्था रहा, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। अवध के नवाबों के प्रशासन व्यवस्था के बारे में कि किस प्रकार का रहा, क्या प्रशासन के दौर में क्या किस तरह से नियुक्त किया गया। मतलब जैसे देखो, पता नहीं सिंपल सा क्या था, कई बार क्या होता है कि जैसे एक क्लास के अंदर में एक क्लास के अंदर में पचास बच्चे हैं, टीचर कहीं चला गया काम से बाहर, ठीक है, तो वो क्या करता है ना, टीचर काम कहीं चला गया क्लास से बाहर, उसने अब किसी को ना मॉनिटर बनाना भूल गया कि ये मॉनिटर है, ठीक है, मॉनिटर बनाता तो मतलब क्या, वो अपने आप उत्तराधिकारी छोड़कर गया कि मेरी जगह पर ये बंदा खड़ा है, अगर कोई गलती करेगा तो ये उसको सजा देगा, इस तरीके से होगा, नाम लिख लेगा। ये होता है, आपके साथ भी नाम लिखा जाता होगा क्लास के अंदर में, तो ये चीजें। तो सेम चीज यहाँ पे, अगर टीचर ने ना वो मॉनिटर बनाना भूल गया कि भैया किसी को मैंने क्लास का मॉनिटर बनाया ही नहीं कि कौन है कौन बच्चों को रेगुलेट करेगा, वो मैं बनाना भूल गया, तो जो क्लास का सबसे ज्यादा ताकतवर बच्चा होगा ना या शरारती बच्चा होगा, वो अपने आप को मॉनिटर समझेगा या शरारत करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है, अपने हिसाब से वो करेगा चीजें, भाग जाएगा इधर उधर करेगा, ये चीजें हमारे स्कूल में तो सारी चीजें बहुत होती थी। सेम मुगल काल के दौरान में हुआ। मुगल काल का जैसे ही अंत हुआ ना, मुगल सत्ता का जैसे ही पतन हुआ, तो मुगल साम्राज्य जैसे पूरा फैला हुआ था, तो जो भी क्षेत्र आता था ना, तो जो क्षेत्र थोड़ा शरारती क्षेत्र था, जो जो था ताकतवर था, वहां का जो रेगुलेट करने के लिए जिसके अंडर में दिया गया था ना कि आप इसको रेगुलेट करो, उस व्यक्ति ने क्या किया ना, जैसे ही मुगल सत्ता का पतन होते हुए देखा तो उसने उस क्षेत्र को अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया कि भैया मैं स्वतंत्र हूँ, मेरा कोई मालिक नहीं है, अब मैं ही इस क्षेत्र का मालिक हूँ, इस तरीके से अपने आप को घोषित कर दिया। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। यहाँ पे मैं बात करूँ आपका आगे चैप्टर को बताने से पहले कि एक आंसर राइटिंग लिखना कैसे होता है।
आंसर राइटिंग किस तरीके से आप लिख सकते हो, आंसर लिखना कैसे होता है एग्जाम के अंदर में, और कितने पेज में कैसे आप लिख रहे हो, क्या वर्ड लिमिट क्या है। देखो 20 नंबर का क्वेश्चन का वर्ड लिमिट होता है 500 वर्ड का, 10 नंबर के क्वेश्चन का वर्ड लिमिट होता है 250 वर्ड का। आपको वर्ड लिमिट का पता कैसे चलेगा? तो अब मैं कहूँ कि मेरा जो आंसर है ना 500 वर्ड, वो तीन पेज में खत्म हो जाता है। कोई स्टूडेंट कहता है मेरा पांच पेज में खत्म होता है। तो अब दोनों में से सही कौन है? दोनों सही है, दोनों में से कोई गलत नहीं है। इसका रीजन ये सोचता है कि जो मेरा तीन पेज में खत्म हो रहा है ना, तो मैं बहुत छोटा छोटा लिख रहा हूँ, बहुत मतलब एक लाइन में ज्यादा ज्यादा वर्ड डाल रहा हूँ, जिसके कारण से मेरा तीन पेज में खत्म हो जा रहा है। दूसरा स्टूडेंट जो पांच पेज में खत्म कर रहा है वो शायद बड़ा बड़ा लिखता होगा। तो आप ये भूल जाओ कि पांच पेज में खत्म होगा या तीन पेज में खत्म होगा, ठीक है। ये किसी स्टूडेंट से मत पूछो, वो आंसर पूछना गलत है आपका, ठीक है। अगर मैं बोलूँ तीन पेज में खत्म हो रहा है पाँच सौ वर्ड, तो आपका पाँच सौ वर्ड क्या पता तीन पेज में ना खत्म होता हो, ठीक है। तीन पेज में आपका तीन सौ वर्ड ही खत्म हो रहा हो, पांच पेज में आपका पाँच सौ वर्ड खत्म होता हो, फिर आपका तो नंबर गए। तो आपको करना क्या है, जितना भी आप लाइन लिखते हो ना, जैसे लाइन है ना आपके और आंसर शीट के अंदर में, एक लाइन के अंदर में कितने वर्ड आ रहे हैं आपके। अगर मान लो एक लाइन के अंदर में आपके दस वर्ड आ रहे हैं या आठ वर्ड आ रहे हैं, तो आप काउंट कर लो एक पेज के अंदर में टोटल आपने कितनी लाइन लिखी। दस लाइन लिखा तो आठ आठ वर्ड है, तो मतलब अस्सी वर्ड तो आपका यही हो गया, ठीक है। और अस्सी को गुना कर लो कितने पेज के अंदर में आपका होने वाला है, एक आपको रफली का अंदाजा मिल जाएगा। और पहला पेज ऐसे भी थोड़ा छोटा है या दूसरा जो भी है, तो आपको अंदाजा मिल जाएगा कितने लाइन में आपने लिखा है उसके हिसाब से, ठीक है। और साथ ही साथ जब भी आप आंसर लिख रहे हो ना, तो ऐसा नहीं कि आपने पूरा एकदम स्टार्ट किया शुरू से अंत तक लिखते चले गए। आपको पैरा पॉइंट्स के अंदर में डिफाइन करना है। जो भी आप पॉइंट्स बना रहे हो ना, पॉइंट नंबर एक, उसको पैरा पॉइंट्स के अंदर में डिफाइन करना, अंडरलाइन करना है। अगर आपके माइंड में किसी चीज को लेकर डायग्राम है, ठीक है, तो उस डायग्राम को आप दिखा सकते हो कि डायग्राम इस तरीके से बनता है। डायग्राम कैसे, जैसे हमने मौर्य काल के राज्य व्यवस्था के बारे में बात किया, पता है आपको कि मौर्य काल के अंदर में जो राज्य व्यवस्था था वो किस प्रकार से ऐसे ऐसे विकसित हुआ पूरे भारत के अंदर में, वो पूरा यहाँ पे आप डिफाइन कर दो बनाकर। आप जैसे ही बनाओगे वो सारा आपको अच्छा नंबर मिलना है, उसके मतलब एक इंप्रेशन बनता है उससे कि कितना अच्छा से स्टूडेंट ने प्रिपेयर करके आया है, ठीक है, समझ में आता है। साथ ही साथ अगर आप मान के चलो, अभी मैं बात कर रहा हूँ प्रायद्वीपीय भारत के बारे में, आपको पता है कि ये वाले क्षेत्र को हम प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं, तो इसको आप बना के दिखाए कि भैया ये प्रायद्वीपीय भारत है, इस तरह से करके आपने लिख दिया प्रायद्वीपीय भारत, तो वो टीचर को लगेगा बंदा पढ़कर आया, अच्छे से नॉलेज है। तो यहाँ पे डायग्राम का भी आप यूज कर सकते हो, पैरा पॉइंट्स के अंदर में आंसर लिखना है। साथ ही साथ जैसे ही आपका क्वेश्चन का आंसर खत्म होता है तो आपको कोशिश ये करना है कि एक निष्कर्ष के साथ में, कंक्लूजन के साथ में आपको अपना आंसर वाइंड करना है, वहां पर खत्म करना है। और एक चीज और, जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें आप कर रहे हो ना, डेट लिख रहे हो, कोई जगह लिख रहे हो, कोई नाम लिख रहे हो, तो उसको अंडरलाइन जरूर करें, ठीक है, हाईलाइट जरूर करें, जिससे टीचर का जो नजर है ना डायरेक्ट उस पर जाओ और अच्छे से नंबर दे पाए, ठीक है। कुछ खास चीजें होती हैं आंसर राइटिंग के लिए, आप बच्चे होने के बार बार चीजें आपको बताई जाए, बट फिर भी ये चीजों को आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चैप्टर नंबर 23 जहां पे हम बात करते हैं ब्रिटिश राज्य की विचारधाराओं के बारे में। ब्रिटिश राज्य की विचारधारा क्या है, किस प्रकार से ब्रिटिश राज्य का यहाँ पे विचारधारा के बारे में आता है। तो देखो यहाँ पे तीन तरह की विचारधारा आती है। सबसे पहले आता है प्रत्यक्षवादी विचारधारा, ठीक है। प्रत्यक्षवादी जो प्रत्यक्षवाद का जो विचारधारा है ना, उसके अंदर में सबसे मेन चीज क्या बात की जाती है कि प्रत्यक्ष रूप से आप साक्षात रूप से उसको देख रहे हो, जान रहे हो, समझ रहे हो, विज्ञान के आधार पर ये चीजें इस तरह से होती हैं, उसके बारे में बात की जाती है। ब्रिटिश राज्य की जो विचारधारा है उसके अंदर में तीन तरह की विचारधारा को हम स्टडी करते हैं। सबसे पहले आता है प्रत्यक्षवादी विचारधारा, जिसके अंदर में रियलिटी के अंदर में क्या है, प्रत्यक्ष रूप से क्या है और विज्ञान के आधार पर क्या चीजें हो सकती हैं, इसके बारे में बात की जाती है। उसको विज्ञान के सपोर्ट के आधार पर, साइंस के बेसिस पे बात बोली जाती है। एक आता है आपका प्राच्यवादी। इसके अंदर में प्राच्यवादी क्या होता है कि उसके अंदर में एक ब्रिटिश शासन को केंद्र मानकर जो भी घटना घटी ना, वो ब्रिटिश राज्य को केंद्र मानकर, ब्रिटिश शासन को केंद्र मानकर कि उसके इर्द गिर्द घटी है, उसके आधार पर वो बोलता है, जिसके कारण से हम इसको प्राच्यवादी विचारधारा बोलते हैं। तीसरा यहां पर आता है आपका उपभोक्तावादी विचारधारा। उपभोक्तावादी क्या होता है, यहां पे डिस्कस किया जाता है कि भैया सबसे अधिक सुखी व्यक्ति कौन है, एक मतलब सुख के आधार पर, ठीक है, अधिकतम व्यक्तियों के जो सुख है ना, जो हैप्पीनेस है, उसके आधार पर यहाँ पे विचार की जाती है कि किस चीज से सबसे ज्यादा लोगों को सुख पहुंचाया जा सकता है, सबसे लोगों तक, सबसे ज्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं, इसके आधार पर यहाँ पे उपभोक्तावादी विचारधारा के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। लास्ट आपका आता है स्वच्छंदवाद, स्वच्छंदतावाद के बारे में बात करते हैं। स्वच्छंदतावाद को हम इंग्लिश के अंदर में रो, रोमांटिक जो रोमांसवादी है ना, उसको हम बोलते हैं रोमांसवादी, ठीक है, रोमांटिज्म क्या कहा जाता है, स्वच्छंदतावाद। हिंदी के अंदर में इसको स्वच्छंदतावाद कहते हैं। जो मैं बार बार आपको बोलता हूं ना कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर कोई स्टडी करोगे तो आपको क्वेश्चन का पैटर्न समझ में आएगा। कई बार मान के चलो यहाँ पे रोमांसवादी नहीं लिखा है आपके क्वेश्चन के अंदर में, और मैंने आपको रोमांसवादी ही पढ़ाया है, और यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर में आ जाता है लिखा हुआ है स्वच्छंदतावादी के बारे में बताइए, ठीक है, भारत की भारतीय सामाजिक संरचनाओं के स्वच्छंदतावादी विचारधारा को एक्सप्लेन कीजिए, ऐसा क्वेश्चन बनकर आ गया। अब बोलोगे भैया जी स्वच्छंदतावाद तो पढ़ाया ही नहीं सर ने, पूरा साल भर उसने उन्होंने पढ़ाया पर स्वच्छंदतावाद नहीं पढ़ाया। तो भैया स्वच्छंदतावाद मतलब होता है रोमांटिज्म, ठीक है, जिसे हम रोमांसवादी हिंदी में बोलते हैं और स्वच्छंदतावाद भी बोला जाता है। तो आपको इसके अंदर में क्या पढ़ा जाता है, तो कला साहित्य जो बौद्धिक क्षेत्र होता है ना, उसके आधार पर इसकी आलोचना की जाती है। बौद्धिक आधार पर कि ये चीज ऐसा होता है या नहीं होता, फैक्ट के बारे में बात की जाती है, कला के बारे में बात की जाती है, साहित्य के बारे में बात की जाती है, बौद्धिक क्षेत्र के आधार पर इनकी आलोचना की जाती है किसी भी चीज को लेकर, ठीक है। तो ये वाला चैप्टर है, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे चार अलग अलग आइडियोलॉजीज को पढ़ना होता है, तो ये आपको लेके चलना है। चैप्टर नंबर 24 गतिविधियां। यहाँ पे हम बात करते हैं रेलवे के बारे में। रेलवे की स्थापना किस प्रकार से हुई। रेलवे की स्थापना ऐसा बोला जाता है कि हमारे भारतीयों की भलाई के लिए हुआ, पर कहीं ना कहीं यहाँ पे 90% ये था कि अंग्रेजों का अपना स्वार्थ था रेलवे की स्थापना के लिए।
क्या स्वार्थ था? तो भैया बिहार से सोना चांदी जो भी है वो लेके जाना है ब्रिटेन, कैसे लेके जाओगे? माथा पे ढोकर नहीं ना, तो आपको रेलवे की मदद लेनी पड़ेगी। रेलवे से आप बंदरगाह तक ले जाओगे, बंदरगाह से आप, ठीक है, बंदरगाह से शिप में डालकर, जहाज में डालकर आप लेके चले जाओगे, ठीक है। तो रेलवे की स्थापना किस प्रकार से हुआ, धन निकासी का रोल किस प्रकार से रहा, ठीक है, रेलवे ने क्या चेंज किया भारत के अंदर में, लोगों के लिए रेलवे का क्या मतलब बनता है वो आप यहाँ पे बताओगे। न्यायपालिका की जो व्यवस्थापन था वो किस प्रकार का था, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यहाँ पे रहता है, ठीक है। चैप्टर नंबर 25 संसाधन के बारे में बात करते हैं। औपनिवेशिक राज्य या भूमि बंदोबस्त या भू राजस्व के अंदर में, जो औपनिवेशिक राज्य के अंदर में भू जो भू बंदोबस्त है, भू बंदोबस्त किस तरह की जो स्थायी बंदोबस्त, भू बंदोबस्त, ठीक है, भू राजस्व व्यवस्था वो किस प्रकार का रहा है, ये आपको यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार टिप्पणी बेस में आ जाता है कि भू बंदोबस्त बताइए, भू राजस्व व्यवस्था बताइए, औपनिवेशिक राज्य के अंतर्गत स्थायी बंदोबस्त क्या था वो बताइए, तो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। टिप्पणी बेस क्वेश्चन के अंदर में दस नंबर का बनकर आता है। चैप्टर नंबर 26 जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक हस्तक्षेप, विस्तार, शिक्षा और समाज के बारे में। यहाँ पे क्वेश्चन क्वेश्चन ये बनकर आता है कि भैया अंग्रेजी शिक्षा का महत्व है क्या, भारत के अंदर, अंदर में अंग्रेजी शिक्षा का प्रसार क्या हुआ। तो अंग्रेजी शिक्षा का मतलब ये नहीं कि हु आर यू और who who the hell are you, इसका मतलब ये नहीं है। भारत के नस नस में, रग रग में अंग्रेजी शिक्षा क्यों घुसाया गया, रीजन क्या था? तो इसका सबसे बड़ा रीजन ये बनकर आता है कि अगर मान लो जो ब्रिटेन के लोग थे उनको काम करने के लिए कर्मचारी चाहिए जिसको इंग्लिश आता हो। भारत के लोग तो हिंदी बोल रहे थे स्टार्टिंग में, तो अगर वो ब्रिटेन से एक व्यक्ति को लेकर आते जो इंग्लिश में यहाँ पे उनका मदद करता काम करने में, ठीक है, तो उसके लिए उनको अच्छा खासा पैसा देना पड़ता, ठीक है, अच्छा खासा पैसा देना पड़ता। तो उन्होंने क्या किया कि यहाँ के लोगों को ही इंग्लिश सिखाना ज़्यादा बेटर समझा। उन्होंने सोचा कि एक दो स्कूल खोल देते हैं अलग अलग जगह पे, एक दो लोगों को हायर कर लेते हैं जो भारत के लोगों को इंग्लिश सिखा सके, और एक काम के लिए एक व्यक्ति को हम वहां से लेकर आएंगे ना जिसको इंग्लिश आती हो, पर अगर हम एक टीचर को लेकर आते हैं जो यहाँ पे इंग्लिश सिखा दे तो यहाँ पे बहुत सारे इंग्लिश वाले बंदे मिल जाएंगे जिससे हमारा बेनिफिट हो सके। और वो चीज़ें अभी तक चल रहा है। और भारत के अंदर में अगर आपको खाना आता हो, बोलना आता हो, नहीं आता हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर इंग्लिश आती हो तो you are the gentleman person, ठीक है, ये मान के चल सकते हैं, यू आर अ जेंटलमैन, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो इस तरीके से अंग्रेजी शिक्षा का महत्व क्या है ये इस चैप्टर के अंदर में आपको स्टडी करने के लिए मिल जाता है। चैप्टर नंबर 27 जहां पे हम बात करते हैं औपनिवेशिक राज्य के अंत में जनतांत्रिक व्यवस्था और स्थापना के बारे में। जनतांत्रिक व्यवस्था क्या है, इसकी स्थापना किस प्रकार से हुई, ये पूछा जाता है क्वेश्चन के अंदर में। तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, बट नॉर्मली इसके अंदर में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो मैंने आपको बताया, और यहाँ पे 50 से ज़्यादा टॉपिक मैंने इस पूरे वीडियो के अंदर में आपको करवाए हैं। हर एक लेसन को यहाँ पे हम लेके चल रहे हैं, 27 लेसन थे आपके MHI-04 के अंदर में, हर एक लेसन को बात किया। साथ ही साथ मैंने आपकी जो स्ट्रेटेजी है, क्या पढ़ना चाहिए, कैसे पढ़ना चाहिए, उसके बारे में बात किया। बुक्स के बारे में बात करूँ कि अभी बुक कौन सी प्रेफर करनी चाहिए, तो बुक्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ IGNOU की बुक से स्टडी कर लो तो अभी ये बेनिफिट नहीं होगा आपका।
IGNOU की बुक बहुत ज़्यादा लेंथी है, अच्छी बुक है, बहुत अच्छी बुक है, बट अभी टाइम नहीं है आपको कि आप उस बुक से स्टडी कर सको। तो आपके लिए प्लस पॉइंट ये रहेगा कि आप नीरज की बुक लो, नीरज की बुक से स्टडी करते हो तो आपको थोड़ा हल्का लैंग्वेज मिलेगा जिससे स्टडी करना आसान होगा, तो नीरज की बुक आपके लिए बेनिफिट रहेगा आपके लिए, ठीक है। और साथ ही साथ मैं कहूँगा कि यूट्यूब के ऊपर मैं भरमार है वीडियोस की, तो उसको देखो, The E Nub को सब्सक्राइब करें, The E Nub चैनल को ज्वाइन करें। फिफ्टी नाइन रुपीज़ बड़े नहीं होते, फिफ्टी नाइन रुपीज़ का मेंबरशिप लेकर आप उसको वीडियोस को, सभी वीडियो को एक्सप्लोर कर सकते हो, देख सकते हो, आपके नंबर अच्छे बन सकते हैं उन वीडियोस को देखने के बाद। यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूंगा। अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो, कोई सजेशन हो, कोई डाउट हो, तो आप कमेंट्स बॉक्स में कम अपने क्वेश्चन को रेज कर सकते हैं। और आपको MA History का नोट्स चाहिए तो आप डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जाके भी नोट्स ले सकते हैं या टेलीग्राम ग्रुप से भी नोट्स ले सकते हैं। क्वेरा पे भी आपको MA History का नोट्स मिल जाएगा, जहां पर आपको MA History से सारे नोट्स गूगल ब्लॉगर पर मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का, ब्लॉगर का, टेलीग्राम का मिल जाएगा, जहां से आप इसको जाकर ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.